नमस्कार साथियों, आगे बढ़ते हैं अध्याय नंबर चौदह, सांख्यिकी कक्षा दसवीं। सांख्यिकी में हम देख रहे थे चौदह दशमलव तीन और आज का हमारा सॉल्यूशन है क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार हमसे पूछा गया है, पत्तियों की माध्यक लंबाई ज्ञात कीजिए। मतलब हमें क्या करना है यहाँ पे, तो हमें निकालना है माध्यक। क्या निकालना है हमें यहाँ पे, तो हमें निकालना है माध्यक। तो माध्यक ज्ञात करना है। एक बार मैं आपको पूरा क्वेश्चन पढ़ के सुना देता हूँ ताकि आपको क्वेश्चन भी पता रहे, ठीक है। क्वेश्चन आपको दिया है, एक पौधे की 40 पत्तियों की लंबाइयाँ निकटतम मिलीमीटरों में मापी जाती है तथा प्राप्त आंकड़ों को निम्नलिखित सारणी के रूप में निरूपित किया जाता है। एक तरफ आपको दे दी है लंबाई पत्तियों की एम एम में और एक तरफ आपको दे दी है पत्तियों की संख्या, और आपसे फिर पूछा है माध्यक लंबाई ज्ञात कीजिए। यहाँ पे आपको माध्यक लंबाई निकालनी है तो कैसे निकालेंगे समझ लीजिए। सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए माध्यक का सूत्र होता क्या है। तो माध्यक का सूत्र आपको पता होना चाहिए L one plus N by two minus C divide by F multiply by I. ये होता है पूरा आपके माध्यक का सूत्र, ठीक है। अब इसमें हमको क्या करना है, यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। एल वन इसके जस्ट बीच में आएगा प्लस में, है ना, बराबर लगा के लिख देंगे माध्यक, ठीक है। तो ये माध्यक का आपके सूत्र होता है। अब यहाँ पे हमको माध्यक निकालना है। माध्यक निकालने के लिए हमको एल का, आई का, एफ का, एन का, सी का, सभी के मान की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये सभी मान आएंगे कहाँ से, तो ये मान निकालने से पहले मैंने यहाँ पे दो कॉलम छोड़े हुए हैं, ठीक है। अब एक कॉलम ये छोड़ा हुआ है, एक कॉलम ये छोड़ा हुआ है। अब ये दो कॉलम मैंने क्यों छोड़े हुए हैं, आपके माइंड में ये ख्याल तो आ ही रहा होगा, ठीक है। अब ये कॉलम हमारा छोड़ने का रीज़न ये है क्योंकि यहाँ पे आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए, वर्ग अंतराल हमें दिया है 118 से 126, ठीक। लेकिन सेकंड में हमको 126 से स्टार्ट होना चाहिए था, लेकिन नहीं करके इन्होंने 127 से 135 कर दिया है। और उसके बाद यहाँ पे 135 से तो फिर यहाँ पे 136 स्टार्ट हो गया है। वर्ग अंतराल यहाँ पे बिगड़ा पड़ा है। अब आपको क्या करना पड़ेगा, पहला काम तो ये वर्ग अंतराल आपको सेट करना पड़ेगा। कैसे करेंगे देख लीजिए। 118 से 126 आपको दिया है और इस वर्ग अंतराल को सेट करना है। कैसे करेंगे, आप इसमें बाहर से कुछ जोड़ नहीं सकते हो और कुछ घटा भी नहीं सकते हो। जो भी करना है आपको इसी वर्ग अंतराल से करना होगा। तो वो कैसे करेंगे, तो मैं आपको बताता हूँ। ये टोटल एक है, अगर एक को आधा करेंगे तो जीरो दशमलव पाँच प्लस जीरो दशमलव पाँच बनेगा, ठीक है। कितना बनेगा, जीरो दशमलव पाँच प्लस जीरो दशमलव पाँच। अगर मैं एक सौ अट्ठारह को एक सौ सत्रह प्लस एक लिखूँ और इस एक को मैं क्या कर देता हूँ जीरो दशमलव पाँच, तो इसमें एक का आधा यहाँ रह गया और आधा जीरो दशमलव पाँच ये आ चुका है, ठीक। तो मैंने यहाँ पे क्या किया है, 118 में से अगर मैं जीरो दशमलव पाँच माइनस करता हूँ तो कितना बचता है मेरे पास, तो बचता है एक सौ सत्रह दशमलव पाँच, क्योंकि एक सौ अट्ठारहवां जो है एक, उसमें से आधा हमने कम कर लिया है, बाहर निकाल दिया है, बस आधा रखा है।
अब ये जो आधा कम किया है वो हम क्या करेंगे, इस अगले वाले जो वर्ग अंतराल का जो अधिकतम सीमा है इसमें उस आधे को हमने जोड़ दिया। तो जीरो दशमलव पाँच को एक सौ छब्बीस में जोड़ेंगे तो एक सौ छब्बीस दशमलव पाँच हो जाएगा। अब हमने किया क्या है, यहाँ से पाँच कम किया है पॉइंट में और वो पॉइंट में पाँच यहाँ पे बढ़ा दिया है। हमने जो किया वो वर्ग अंतराल से किया है, बाहर से हमने कुछ भी नहीं किया है। तो ये आपको जो है ट्रिक फॉलो करनी है, कैसे आप समझ लीजिए वर्ग अंतराल में, अब आपको अच्छा समझ में आ जाएगा। 118 में से आधा कम करेंगे तो 117.5 और वो आधा इसमें बढ़ा देंगे तो 126.5। 127 में से आधा कम करेंगे तो 126.5 और वो आधा इसमें बढ़ा देंगे तो ये 135.5। इसमें से आधा कम करेंगे तो ये 135.5 और वो आधा इसमें बढ़ा देंगे तो 144.5। इसमें से कम करेंगे तो 144.5 और इसमें बढ़ाएंगे तो 153.5। फिर इसमें से कम करेंगे तो 153.5 और इसमें बढ़ाएंगे तो 162.5। इसमें से कम कर देंगे तो 162.5 और ये हो जाएगा 171.5। इसमें से कम कर देंगे तो 171.5 और इसमें बढ़ा देंगे तो 180.5। ठीक है गाइस, इस टाइप से आपको वर्ग अंतराल बना लेना है। ये हमने वर्ग अंतराल सिस्टमेटिक सेट कर दिया है, ठीक। और फिर आपको दिया है पत्नियों की संख्या, ठीक है, पत्नियों की संख्या नहीं है, पत्तियों की संख्या है, ठीक है। तो यहाँ पे जो पत्तियों की संख्या है ये है आपके एफ, क्या है ये एफ, क्योंकि जो भी वर्ग अंतराल होगा उसके बाद का जो भी सेकंड कॉलम होता है हमेशा वो एफ का कॉलम होता है। आप चाहो तो इसे आवृत्ति समझ सकते हैं या फिर बारंबारता बोल सकते हो, ठीक है। ये आपके एफ का कॉलम है। इसके बाद एक और कॉलम आया है संचयी बारंबारता। इसकी क्यों आवश्यकता है, क्योंकि इसी से हमको सी के मान मिलने वाला है ना, तो इस, इसको बोलते हैं सी एफ। क्या बोलेंगे, सी एफ। अब संचयी बारंबारता हम निकालेंगे कैसे, तो उसके लिए जो भी आवृत्ति का बारंबारता का पहला मान होता है वो आपको ऐसा कैसा नोट करना रहता है, ठीक है। नोट करने के बाद आपको इसमें अगला जो मान आएगा वो जोड़ देना है। तीन में पाँच जोड़ देंगे तो आठ, फिर आठ में अगला जोड़ेंगे तो आठ और नौ सत्रह, फिर सत्रह में बारह जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा उनतीस, उनतीस में पाँच जोड़ देंगे तो चौंतीस, चौंतीस में चार जोड़ेंगे तो अड़तीस, और अड़तीस में दो जोड़ेंगे तो चालीस। कितना आ जाएगा चालीस। आप चाहो तो यहाँ पे ये जो कुल योग आता है ये आएगा चालीस, आप इसे भी एन बोल सकते हो, ठीक। आप इसको गोला लगाकर भी एन बता सकते हो, ठीक है। दोनों तरीके आपके पास है, तो आप कैसा भी एन बताइए, ठीक है। तो ये हो गया आपके एन का मान भी हो चुका है, है ना, क्योंकि जो टोटल योग होता है वो एन का ही मान होता है। तो कुल मतलब ये आपको एन का मान दे दिया है, कितना आ रहा है तो एन का मान आ रहा है चालीस, ठीक। एन का मान आपके पास है, है ना। आई का मान आप निकाल लेंगे, कितने का अंतर चल रहा है वो देख के बस आपको एन सी का, एफ का और एल वन का मान निकालना है। तो आप सी का, एफ का और एल वन का मान कब निकलेगा, जब आप एन का मान इस एन की जगह रख दोगे। तो हम यहाँ से एन बटे दो उठा के बाहर ले लेते हैं, ठीक है, हल करने के लिए। तो यहाँ से हमने एन बटे दो निकाल दिया है, तो एन का मान कितना आया हमारा चालीस, तो ये हमने रख दिया चालीस बटे दो, ठीक है। कितना रख दिया चालीस बटे दो।
तो दो एकम दो, दो दूनी चार और ये जीरो, कुल मिला के एन बटे दो हमको कितना मिल गया है, बीस। कितना मिला है, बीस। जैसे ही आप एन बटे दो निकालते हैं बाकी आपके सारे काम हो जाएंगे। लेकिन कैसे, तो आपने एन बटे दो निकाला है, अब एन बटे दो बीस आया है, ध्यान दीजिएगा ये जो है इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, यहीं पे सब पिक्चर इसी के ऊपर आधारित है, ठीक है। ये जो एन बटे दो का मान आता है ये आपको सी एफ वाली जो सारणी है इसमें सर्च करना है कि एन बटे दो कहाँ आया है, बीस कहाँ आया है। तो क्या इसमें कहीं बीस मिल रहा है आपको? अगर मिल रहा है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं मिल रहा है तो फिर उससे कम वाला देखना है। तो यहाँ पे बीस से कम वाला मान इस सारणी में कितना हो जाएगा, तो हो जाएगा सत्रह। कितना हो जाएगा, सत्रह। और सी वाली टेबल है ना, इसलिए ये सी का मान हो जाएगा, ठीक है। फिर इसके नीचे आना है और इसके जस्ट सामने जाना है। एफ वाला कॉलम है तो एफ का मान हो जाएगा, और फिर इसी के सामने जाएंगे और न्यूनतम सीमा की बात करेंगे, मतलब ये वाली, तो ये हो जाएगा आपके एल वन का मान। अब आपके पास एल वन का मान है, एफ का मान है, सी का मान है, एन टू, एन बटे दो का मान है, बस आई के मान की ज़रूरत है। तो आई का मान हम बता देंगे यहाँ पे, आई का मान कितना हो जाएगा, तो जो भी वर्ग अंतराल होता है उसमें जितने जितने का अंतर चल रहा होता है वो हो जाता है आपके आई का मान। तो यहाँ पे एक सौ सत्रह दशमलव पाँच से एक सौ छब्बीस दशमलव पाँच कितने कितने का अंतर चल रहा है इसमें, तो अंतर चल रहा है आपके दस दस का। कितने का अंतर चल रहा है, तो अंतर चल रहा है आपके यहाँ पे, सॉरी नौ का अंतर चल रहा है। एक सौ सत्रह और एक सौ छब्बीस नौ हो जाएंगे, तो आई का मान कितना हो जाएगा, नौ। तो कितने का अंतर चल रहा है यहाँ पे, नौ का अंतर चल रहा है, ठीक है। सबके मान आ चुके हैं, रख देते हैं सूत्र में, कोई दिक्कत नहीं है। अब तो माध्यक एम बराबर इस एल वन की जगह एल वन का मान एक सौ चौवालीस दशमलव पाँच, एक सौ चौवालीस दशमलव पाँच प्लस एन बटे दो पूरा कितना निकला हमारा, बीस निकल चुका है, ये बीस माइनस सी, सी का मान आपके सत्रह है, ठीक है। उसके बाद बटे में एफ, तो एफ का मान बारह है, इंटू आई, तो आई का मान आपने नौ निकाला है, जो कि वर्ग अंतराल में गैप होती है, इनके बीच कितने कितने का अंतर होता है वो आई का मान होता है, ठीक है। यहाँ पे अगर हम हल करें तो एम बराबर एक सौ चौवालीस दशमलव पाँच प्लस बीस में से सत्रह जाते हैं तो बचते हैं तीन और बटे बारह गुणित में नौ, तो तीन एकम तीन, तीन चौक बारह, तो एम बराबर वन फोर्टी फोर क्या हो जाएगा, one forty four point five plus नौ एकम नौ और बटे में क्या आ रहा है आपके चार, तो फिर लिख देंगे एम बराबर एक सौ चौवालीस दशमलव पाँच, यहाँ पे चार का भाग आपको नौ में लगा देना है, और जैसे ही आप चार का भाग नौ में लगाओगे तो आपको क्या मिल जाएगा, तो आप भाग लगा दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। चार दूनी आठ, माइनस करेंगे एक बचेगा, दशमलव लेंगे जीरो, चार एकम सॉरी चार दूनी आठ, माइनस करेंगे दो बचेंगे, दशमलव का जीरो और चारों पाँच बीस, तो दो दशमलव दो पाँच कितना मिलेगा आपको, दो दशमलव दो पाँच। तो अगले स्टेप में माध्यक निकाल लेंगे, तो माध्यक एम बराबर ये पाँच और ये पाँच, दस की जीरो है ना, हासिल एक, एक और दो तीन, तीन और चार सात, और ये चार, सॉरी इसको जोड़वा देते हैं मैं यहाँ पे one forty four point five में आपको जोड़ना है टू पॉइंट टू फाइव, ठीक है। तो ये पाँच ऐसा कैसा, ये सात, ये छः, चार, एक, तो कितना हो जाएगा one forty six point seven five, ठीक है गाइस, ये आपका हो जाएगा माध्यक। तो उम्मीद है आपको पूरा क्वेश्चन समझ में आया है, और अगर फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। आप पूरे क्वेश्चन को अच्छे तरीके से समझ लीजिए और धीरे धीरे इसे नोट कर लीजिए, ठीक है गाइस, नोट करिए।